कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको जो एक ही स्वेटर से जो है दो सॉक्स से दो मोज़े जो है प्रिपेयर करके बताए हुए हैं। और अब आप इसमें देख सकते हैं मेरे पास जो ये बैक का पार्ट बच गया है और ये जो फ्रंट जहाँ पर हमारा गला था वहाँ से जो है ये पार्ट बचा हुआ है। तो हम इससे भी एक जो है मीडियम साइज़ का मोज़े तैयार कर सकते हैं। तो किस तरह से करेंगे? सबसे पहले हमने डिज़ाइन का ध्यान रखना होता है कि एक बराबर डिज़ाइन आए। आप देख सकते हैं इसमें जो ऐसा डिज़ाइन है और इसमें भी हम सेम देखिए ये वाला डिज़ाइन यानी कि ब्लू, तो यहाँ पर भी ब्लू डिज़ाइन है। तो हम किस तरह से इसमें जो है मोज़े बनाएंगे? सबसे पहले जो यहाँ से हम इस इसको निकाल देंगे। ये देखिए हमने सारे पीस जो है अलग कर दिए। ये हमारे फ्रंट के हैं और ये हमारा बैक का है। सबसे पहले तो हमें जब मोज़े बनाने हैं तो इसमें हमें बिल्कुल एक ध्यान रखना होता है कि ये देखिए ये डिज़ाइन भी एक बराबर है तो इसी तरह से हमारा ये भी इस तरह से आएगा हमारा। हमने इस तरह से नहीं लेना है तो हमारा जो है मोज़ा एक और डिज़ाइन का बन जाएगा, एक और। इसी तरह से हमने डिज़ाइन लेना, किस तरह से? इस तरह से। तो सबसे पहले हमने क्या करना है इसमें, सबसे पहले हमने इसमें जो है यहाँ से जो इसमें सिलाई डाल देनी है। यहाँ से दोनों तरफ से हमने इसमें सिलाई डाल देनी है। उसके बाद इसमें मेज़रमेंट लेंगे हम मोज़े का। आप देख सकते हैं हमने यहाँ से इसमें सिलाई डाल दी और यहाँ पर हमने मेज़रमेंट लेना है सबसे पहले। तो मेज़रमेंट जो मेरा मेज़रमेंट इसमें मोज़े का जो है यहाँ से मैंने चार इंच तैयार करना है और थोड़ा सा मार्जिन के लिए लेना है, यानी कि साढ़े चार इंच पर जहाँ मेरा साढ़े चार आ जाएगा वहाँ पर मैंने अच्छे से मार्क लगाकर जो इस तरह से इसमें इसकी कटिंग कर देनी है, बिल्कुल बराबर कटिंग करनी है। अब सेम इसी तरह से हमने इस मोज़े दूसरा जो मोजा है उसमें भी एक बराबर लेना है। यहाँ से देखना है हमारा पूरा बराबर है कि नहीं। यहाँ से आप देख सकते हैं थोड़ा इसमें रेबदार है तो इसकी हमने इसमें इस तरह से बिल्कुल बराबर कटिंग कर देनी है। अब साढ़े चार का मेज़रमेंट लिया हुआ तो इसमें भी हमने साढ़े चार का ही मेज़रमेंट लेना है। इस तरह से दोनों को इस तरह से ऊपर भी रख सकते हैं, इसके ऊपर भी, हाँ बिल्कुल बराबर है मेज़रमेंट। अब हमने इसमें जो ये जो एक्स्ट्रा है इसकी हमने कटिंग कर देनी है। इस तरह से हमने दोनों मोज़ों की ये देखिए एक बराबर कटिंग कर दी। यहाँ से ये नीचे से स्टिच है, यहाँ से हमने स्टिच किया हुआ है। अब हमने इसमें क्या करना है, अब हमने इसमें मेज़रमेंट किस चीज़ का लेना है। यहाँ से आप देख सकते हैं इसमें मेज़रमेंट बहुत कम है तो सबसे पहले हमने यहाँ पर जो है इसमें चार इंच का मेज़रमेंट लेना है और यहाँ से इधर को सिलाई डाल देनी एक सिलाई यहाँ को डालनी है, एक सिलाई यहाँ को डालनी है। आप चाहे तो ये सिलाई बाद में भी डाल सकते हैं। सबसे पहले हमने जहाँ पर चार इंच का मेज़रमेंट लिया हुआ है, यहाँ से हमें यहाँ को सिलाई डाल देनी है। यहाँ से हमने इसमें सिलाई डाल दी है और अब हम इसे इस तरह से पलटी मारेंगे। तो आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग कुछ भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें ये देखिए यहाँ से खुला रखा हुआ है। यहाँ से मैं एक साइड से सिलाई डाल देती हूँ ताकि बिल्कुल जो है मोज़े की ही इसमें पिक्चर दिखे हमें। इस तरह से हमने यहाँ से साइड से भी सिलाई डाल दी और ये हमारा होल रह गया। अब आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ से आप बहुत ही कम मोज़ा दिख रहा है। मुझे जो इसमें तैयार बनाना है वो तैयार कितना बनाना है, यहाँ से कम से कम चौड़ाई में ग्यारह इंच होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इसमें सात इंच है और इसमें जो है तीन इंच कम है, तो तीन इंच का जो हम इसमें जो है पंजा बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से उसकी लुक दोनों में एक बराबर डिजाइन बनाना है। तो ये देखिए ये हमारे पास इसमें पीस बचा हुआ है, जिसमें जो है ये देखिए मैंने जो है जहाँ पर मेरा तीन इंच का मेज़रमेंट आ जाता है, इस तरह से मैंने ये देखिए आधा इंच मार्जिन सिलाई के लिए रखना है और फिर यहाँ से भी चौड़ाई में चार इंच यानी कि आठ इंच ही लेना है। इस तरह से डिज़ाइन दोनों में जो एक बराबर होना चाहिए। तो हमने देखना है इसमें एक बराबर डिज़ाइन आ रहा है कि नहीं, इसमें एक बराबर डिज़ाइन नहीं है, हमने बिल्कुल एक बराबर ही लेना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसे बिल्कुल बराबर कर लेंगे। इस तरह से हमने इसे बराबर कर दिया। अब हम इसे जो है यहाँ से देखेंगे इस तरह से हमारे पास कितना है, यहाँ से देख सकते हैं आप इस साइड से, इस साइड से जो पूरा साढ़े सात आ रहा है। तो इसमें आप देख सकते हैं स्वेटर स्टिचेबल स्टिचेबल होती है तो उसमें कम भी चलेगा। तो हमने किस तरह से पंजा निकालना है, इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन भी बन जाएगा इसमें और देखने के लिए दोनों डिज़ाइन एक बराबर हो गए। तो यहाँ से हमने देखना है तीन इंच का नहीं, आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। तो साढ़े तीन इंच जहाँ पर आ गया वहाँ पर हमने इसमें इसकी कटिंग कर देनी है। ये देखिए इस तरह से इसमें एक्स्ट्रा कपड़े की हमने कटिंग कर देनी है। यहाँ से जो इसे इसमें जो देखिए स्वेटर का डबल लगा हुआ है, तो आप इसे मेजर मैं इसे बाद में निकाल दूंगी इस तरह से। ये देखिए अब बिल्कुल बराबर हो गया। अब जो मैंने क्या करना है इसमें, अब यहाँ से भी इसकी कटिंग कर देनी।
कटिंग कर देने के बाद अब जो हमने ये देखिए हमारा मेज़रमेंट दोनों बराबर आ जाएँगे। डिज़ाइन में दोनों एक बराबर आने चाहिए, पंजे में दोनों एक बराबर ही डिज़ाइन आएँगे। तो किस तरह से इसे स्टिच करना है, सबसे पहले इसे उल्टा कर देना है इस तरह से, और फिर इसमें जो सिलाई में पूरे में इसे स्टिच करना है। किस तरह से स्टिच करना है, आप चाहे तो इसमें यहाँ से इस तरह से इसे पहले स्टिच कर सकते हैं यहाँ से, उसके बाद इसे यहाँ पर स्टिच करना है। इस तरह से मैंने इसमें यहाँ से इसे स्टिच कर दिया। अब हमने इसे क्या करना है, बिल्कुल सीधा करना है इस तरह से। और ये हमारा मोज़ा, जो मोज़ा है हमारा, इसे भी हमने सीधा कर लेना है। इस तरह से सीधा करने के बाद अब ने यहाँ पर जो ये देखिए सिलाई, ये वाली सिलाई ये देखिए हमने सीधा किया हुआ है, ध्यान से देखिएगा। और ये भी हमारा सीधा मोज़ा है, तो इसमें हमने ये देखिए जो नीचे वाली सिलाई है उसको सिलाई के साथ सिलाई मिलानी है इस तरह से, और इसे पूरा स्टिच करना है। आप चाहे तो इस तरह से इसमें इसे यहाँ ये देखिए इस तरह से उल्टा कर सकते हैं, और ये सीधा रखना है और इसे इसके अंदर डाल देना इस तरह से। और इस तरह से हमने पूरे को जो इसको इसके ऊपर से इसमें राउंड में सिलाई डाल देनी है। यहाँ से आप देख सकते हैं हमने इसे स्टिच कर दिया है। और एक ये बैक का पार्ट है तो इसमें हमने यहाँ से सिलाई नहीं डाली हुई है, तो मैं जो इसमें जो है हल्की सी नीचे की तरफ आया हुआ है तो सिलाई डालने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि हमने ऊपर को सिलाई लाई हुई है, ये नीचे है। अब हम इसे इस तरह से पलटी मारेंगे तो इस तरह से हमारा ये देखिए ये हमारा आगे के लिए पंजा बन गया है। अब हम इसमें जो क्या करेंगे, यहाँ पर इसमें पंजे की शेप देंगे। तो किस तरह से शेप देंगे, जितना हमें चाहिए वहाँ पर, और इस तरह से पूरी पंजे की शेप में इसमें पलटी मारकर उल्टी इस तरह से इसमें ड्राफ्ट बना लेंगे सबसे पहले। ये देखिए हमारा पूरा एक बराबर डिजाइन दोनों तरफ आया है। तो हमने इस साइड से अंगूठे बनाने हैं दोनों में, और यहाँ पर पंजा निकालना है। तो इसमें सबसे पहले हमने इसे उल्टा करना है इस तरह से, और उल्टा करके जो है दोनों में जो हमने पंजे का जो है ड्राफ्ट बना देना है। जितना हमें पंजा चाहिए वहाँ तक हमने इसमें ड्राफ्ट बनाकर इसके ऊपर से सिलाई डालनी है। आप देख सकते हैं दोनों साइड हमने सिलाई डाल दी है। अब हम इसे इस तरह से पलटी करके अच्छे से इसे सीधा कर लेते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं एक बराबर मोजे बन गए हैं। इनमें जो है पंजा इस तरह से बनाया हुआ है कि आप किसी इस तरह से भी आप इसे डाल सकते हैं और इस तरह से भी। अब हमने यहाँ पर जो हमारा होल खुला है इसमें हमने पतली सी सिलाई डाल देनी है।
इस तरह से मैंने इसमें सिलाई डाल दी है। अगर आप चाहे तो इसे इन्हें डालेंगे तो बिल्कुल ही सही आएगी आपके। इस तरह से आप देख सकते हैं मोज़े जो है बिल्कुल बराबर बने हुए हैं। इनमें अंगूठे में भी एक सा डिजाइन आया हुआ और साइड से भी। तो हमने जो है बिल्कुल जो स्वेटर की जो है इसमें पुराने स्वेटर की यूजिंग कर दी है। सॉक्स से भी डाली हुई है मैंने, इसके ऊपर से ही मोज़े भी डाल दिए। आप इस तरह से जो है मिस यूज नहीं करेंगे स्वेटर को, इस तरह से इसमें बनाएंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत नरम गर्म है, आप इस तरह से बना सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching me.